तो चलिए आज हम जानेंगे कि परिक्रमण काल क्या होता है एवं इसके लिए सूत्र स्थापना। तो चलिए अब हम सबसे पहले जान लेते हैं कि परिक्रमण काल periodofrevolution क्या होता है। उपग्रह द्वारा पृथ्वी का एक पूर्ण चक्कर लगाने में लगा समय उपग्रह का परिक्रमण काल कहलाता है। तो चलिए अब हम इस डेफिनेशन को चित्र के द्वारा समझ लेते हैं। तो ये है माना पृथ्वी अर्थात ग्रह और ये है माना उपग्रह और जिसका द्रव्यमान स्मॉल एम है, और जो एक पूर्ण चक्कर जब पृथ्वी का लगाता है तो इसमें जो समय लगता है उसे परिक्रमण काल कहते हैं। चलिए अब जान लेते हैं सूत्र स्थापना। तो माना यह है पृथ्वी और यह है पृथ्वी का केंद्र ओ और यह है पृथ्वी की त्रिज्या आर और यह भी पृथ्वी की त्रिज्या आर है, और माना पृथ्वी का द्रव्यमान कैपिटल एम है और माना पृथ्वी की सतह से एच ऊंचाई पर कोई स्मॉल एम द्रव्यमान का उपग्रह है पृथ्वी के चारों ओर वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगा रहा है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं थ्योरी। माना पृथ्वी का द्रव्यमान कैपिटल एम, केंद्र ओ एवं त्रिज्या आर है एवं माना स्मॉल एम द्रव्यमान का उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तब परिक्रमण काल होता है कैपिटल टी बराबर एक चक्कर में चली गई दूरी बटे कक्षीय वेग। यहाँ पर हम कक्षीय चाल भी कह सकते हैं। तब यहाँ पर हो जाएगा कैपिटल टी बराबर एक चक्कर में चली गई दूरी अर्थात वृत्त की परिधि टू पाई आर. तब यहाँ पर पृथ्वी के केंद्र से आर प्लस एच ऊंचाई पर स्मॉल एम द्रव्यमान का उपग्रह है, तब यहाँ पर आर की जगह आर प्लस एच आएगा बटे और कक्षीय वेग होता है वी ओ। तब इसे हम समीकरण एक देंगे। अब चूंकि वी ओ अर्थात कक्षीय वेग या कक्षीय चाल बराबर होता है करणी कैपिटल जी कैपिटल एम बटे आर प्लस एच, अर्थात जो पृथ्वी का द्रव्यमान है और जो गुरुत्वाकर्षण नियतांक है उसका गुणनफल बटे जो उस उपग्रह की दूरी है। तो चलिए अब वी ओ का मान समीकरण एक में रखने पर तब यहाँ पर हो जाएगा कैपिटल टी बराबर टू पाई आर प्लस एच कोष्टक में बटे करणी कैपिटल जी कैपिटल एम बटे आर प्लस एच।
तब यहाँ पर आर प्लस एच व capital G into capital M के ऊपर करणी है, अर्थात वन बाई टू की घात है। तब यहाँ पर आर प्लस एच के ऊपर वन बाई टू की घात ऊपर चली जाएगी, तब यहाँ पर हो जाएगा कैपिटल टी बराबर two pi into R plus H के ऊपर वन बाई टू की घात इंटू आर प्लस एच बटे यहाँ पर बचेगा करणी कैपिटल जी कैपिटल एम। अब चूंकि यहाँ पर गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, यदि आधार समान हो तब यहाँ पर हो जाएगा कैपिटल टी बराबर two pi R plus H के ऊपर यहाँ पर one plus one by two हो जाएगा थ्री बाई टू। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं तीन गुणित वन बाई टू बटे करणी कैपिटल जी कैपिटल एम। तब यहाँ पर हो जाएगा आगे टी बराबर two pi R plus H का घन। तब यहाँ पर कैपिटल जी कैपिटल एम के ऊपर वन बाई टू की घात पहले से है और यहाँ पर आर प्लस एच का घन रहेगा और वन बाई टू की घात अर्थात करणी आ जाएगी। तब यहाँ पर हो जाएगा आर प्लस एच का घन बटे कैपिटल जी कैपिटल एम करणी। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं। अब यदि उपग्रह पृथ्वी के बहुत निकट है अर्थात पृथ्वी की सतह पर है तब एच बराबर जीरो होगा। तब यहाँ पर एच बराबर जीरो रख देंगे, तब यहाँ पर बचेगा टी बराबर टू पाई करणी आर का घन बटे कैपिटल जी कैपिटल एम। इसे समीकरण दो देंगे। अब चूंकि कैपिटल जी कैपिटल एम बराबर होता है जी आर स्क्वायर, तब यहाँ पर आर स्मॉल है, तब यहाँ पर हो जाएगा कैपिटल जी कैपिटल एम बराबर जी आर स्क्वायर. तब समीकरण दो में कैपिटल जी कैपिटल एम का मान रखने पर यहाँ पर हो जाएगा टी बराबर टू पाई करणी आर का घन बटे जी इंटू आर का स्क्वायर। तब यहाँ पर आर स्क्वायर से आर घन की दो घातें कट जाएंगी, तब यहाँ पर बचेगा टी बराबर टू पाई करणी आर बटे जी। यदि कोई उपग्रह किसी ग्रह से एच ऊंचाई पर हो अर्थात ऊंचाई कोई भी हो, तब उसके लिए परिक्रमण काल के लिए ये फार्मूला लग जाएगा। और यदि पृथ्वी की सतह पर अर्थात किसी ग्रह की सतह पर हो तब उसके लिए ये फार्मूला लगेगा परिक्रमण काल के लिए।